हेलो इन्वेस्टर्स, तो बिना किसी टाइम वेस्ट के सीधा देखते हैं इस वीडियो के पॉइंट्स के बारे में। तो वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे स्टॉक्स के बारे में जिसमें कि शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ सकती है। तो जिसमें हम देखेंगे क्या है रीबैलेंसिंग, कौन से हो वो स्टॉक्स जो कि एंटर हो सकते हैं एंड कौन से है वो स्टॉक जो कि बाहर होंगे। तो चलिए पहले बात करते हैं रीबैलेंसिंग के बारे में। तो अगर आप शेयर मार्केट में नए नहीं है तो आपको रीबैलेंसिंग जानते ही होंगे, लेकिन अगर नए हो तो डोंट वरी, हम कब काम आएंगे। तो बेसिकली जैसा हमें पता है निफ्टी में टॉप 50 कंपनीज आती है, तो वो कंपनियां लगातार nifty 50 का हिस्सा नहीं रहती। तो जिस भी कंपनी का परफॉर्मेंस थोड़ा ऊपर नीचे रहता है तो उस कंपनी को इंडेक्स से निकाला जाता है एंड उसके बदले दूसरी कंपनियों को इंडेक्स में ऐड किया जाता है। तो इसे कहते हैं रीबैलेंसिंग, जिस दिन से ये लागू हो जाएगा। तो आज भी हम ऐसे ही रीबैलेंसिंग की बात करने वाले। अब आप पूछोगे उसमें शेयर होल्डर्स के लिए गुड न्यूज़ क्या है, तो बताते हैं। जनरली ऐसा देखा जाता है कि ऐसे इंडेक्स में एंट्री से शेयर में हमें अच्छा खासा मूव देखने को मिल सकता है। तो हुई ना गुड न्यूज़। तो अब ये सब छोड़ के देखते हैं कौन कौन से है वो स्टॉक्स जो कि इसमें एंट्री ले सकते हैं। बट वो जानने से पहले डिस्क्लेमर देना चाहेंगे, ये कोई गारंटी नहीं है कि यही स्टॉक आएंगे। अक्सर मार्केट में ऐसी न्यूज़ चलती रहती है कि ये कंपनीज ऐड हो सकती है, लेकिन ऐसा भी देखा गया है कि बाद में इस कंपनी को ऐड ना भी किया गया हो। तो आपको ये बात याद रखनी चाहिए। तो ऐसे ही ये भी एक न्यूज़ ही है, इसलिए ये स्टॉक कोई गारंटी नहीं है कि यही ऐड होने वाले हैं, बट इसके चांसेस काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो चलिए जानते हैं उन स्टॉक्स के बारे में।
तो उसमें पहला स्टॉक है जो कि nifty 50 में ऐड हो सकता है, वो है अदानी एंटरप्राइज। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, अदानी एंटरप्राइज अभी इक्कीस सौ साठ रुपये पे ट्रेड कर रहा है। एंड अगर हम इसके 52 वीक हाई की बात करें तो वो है 2420, यानी कि वो अपने 52 वीक हाई से काफ़ी नीचे अभी ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो अब अगर इसमें हमें इस न्यूज़ के चलते ख़रीदना है तो ये हमारे लिए एक बेस्ट रीज़न हो सकता है ऐड करने के लिए। अगर हम इसके पास्ट परफॉर्मेंस की बात करें तो पिछले एक मंथ में ये सेवन परसेंट डाउन चल रहा है। तो वहीं छः मंथ की बात करें तो काफ़ काफ़ी अच्छा ट्वेंटी सेवन परसेंट का रिटर्न मिला हुआ है। एंड अगर एक साल की बात करें तो उसमें भी हमें फिफ्टी टू परसेंट का रिटर्न मिला हुआ है। एंड फाइव ईयर की बात करें तो उसमें सत्रह सौ परसेंट का रिटर्न अदानी एंटरप्राइज दे चुका है। तो अगर आप इस न्यूज़ के चलते शेयर में ख़रीदारी करना चाहो तो एक तो शेयर काफ़ी अच्छा है, परफॉर्मेंस भी अच्छा रहा है एंड अभी 52 वीक से काफ़ी नीचे मिल रहा है, तो ये एक बेस्ट बाय बन सकता है।
तो वहीं अगर हम देखें कि किस शेयर की जगह ये लेने वाला है तो उसमें हमें श्री सीमेंट की nifty 50 से एग्जिट होती हुई दिख सकती है एंड इसकी जगह ले सकता है ADANI ENTERPRISES. तो श्री सीमेंट की बात करें तो वो आज तकरीबन डेढ़ परसेंट डाउन चल रहा है एंड बाईस हज़ार एक सौ तीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है। तो या फिर हमें हीरो मोटो कॉर्प की भी एग्जिट होती हुई दिख सकती है, जो कि आज तकरीबन उन्नीस रुपये तेज चल रहा है। तो इसका अगर करंट प्राइस देखें तो अट्ठाईस सौ के आसपास चल रहा है। तो हीरो मोटो कॉर्प या फिर श्री सीमेंट, इन दो शेयर में से किसी एक शेयर की एग्जिट होगी एंड उसकी जगह आ सकता है ADANI ENTERPRISES, जो कि nifty 50 में जगह लेगा। तो इसके अलावा और भी अगर कैंडिडेट्स की बात करें तो उसमें है एक आपको मिल जाएगा एवेन्यू सुपरमार्ट, यानी कि हमारा डी मार्ट, जो कि अभी तकरीबन आज पाँच परसेंट तेज़ी दिखा चुका है। एंड अगर इसके 52 वीक हाई की बात करें तो ये है 5900 का एंड अभी ये काफ़ी नीचे तीन हज़ार नौ सौ इकसठ रुपये पे ट्रेड कर रहा है, यानी कि ये अपने 52 वीक से काफ़ी नीचे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। तो अगर ये न्यूज़ शेयर के लिए सर्च हो जाती है तो शेयर होल्डर्स को काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। इसके अलावा अदानी ग्रीन एनर्जी ये शेयर का भी नाम चर्चा में रहा है, जो कि शायद से ये भी शेयर ऐड हो सकता है। तो इसके अगर हम प्राइस की बात करें तो आज ये 15% डाउन चल रहा है एंड अगर इसके 52 वीक हाई की बात करें तो वो है 3050 एंड अभी ये चल रहा है 1850 के आसपास। तो ये भी काफ़ी डाउन हमें चलता हुआ दिख रहा है। इसके अलावा अदानी ग्रुप की एक और कंपनी है अदानी ट्रांसमिशन, तो ये शेयर भी शायद से हमें इस शेयर nifty 50 के लिस्ट में ऐड होता हुआ दिख सकता है, तो जिसका कि इसमें भी आज हमें पाँच परसेंट डाउन साइड दिखा रहा है। तो Adani transmission, Adani green energy या फिर ADANI ENTERPRISES, ये तीन अदानी कंपनी के शेयर है, अदानी ग्रुप के शेयर है, उनके शेयर होल्डर्स को फ़ायदा हो सकता है। क्योंकि तो अब अगर इस बदलाव की बात करें कि ये बदलाव कब होने वाला है तो इसका अनाउंसमेंट हो जाएगा अगस्त के सेकंड हाफ में, यानी कि 15 अगस्त के बाद में इसका अनाउंस हो सकता है। तो वहीं इसकी rebalancing डेट है वो सितंबर 30 रखी जाएगी, यानी कि सितंबर 30 के बाद nifty 50 में ये चेंज होने वाला है। एंड अगर आपको बता दें कि इसकी कैलकुलेशन की डेट कौन सी रखी जाती है तो इसके कैलकुलेशन के लिए 29 जुलाई को रखा जाता है, यानी कि इससे पहले ही जो डेटा होता है उसको कैल-, कैलकुलेशन में लिया जाता है। तो आपको सितंबर 30 के बाद ये फेरफार देखने को मिल सकते हैं। तो अब वही बात करें निफ्टी नेक्स्ट 50 की, उसमें भी हमें rebalancing देखने को मिल सकती है। तो आइए देख लेते हैं उनमें कौन से शेयर ऐड हो सकते हैं एंड कौन कौन से शेयर की एग्जिट हो सकती है। तो निफ्टी नेक्स्ट 50 में हमें LIC जो कि रिसेंट में ही लिस्ट हुआ है, तो इसके साथ साथ Tata Power, IRCTC, Mphasis, Adani Wilmar, Shree Cement and Motherson Sumi की एंट्री होती हुई दिख सकती है। तो, तो वहीं स्टॉक जैसे कि SAIL, Punjab National Bank, Jubilant FoodWorks, Lupin, Zydus and Adani Enterprises की इस निफ्टी नेक्स्ट 50 में से एग्जिट हो सकती है, जिसमें कि जैसे हमने बात की Adani enterprise next Nifty next 50 में से एग्जिट लेगा तो वो जाएगा nifty 50 में। तो ये हमने बताया nifty 50 के एंड निफ्टी नेक्स्ट 50 के कुछ शेयर्स जिसकी की एंट्री एंड एग्जिट शायद से हो सकती है। तो आई होप आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा होगा, जानकारी मिली होगी। तो अगर ऐसा है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड अपने अपने सभी दोस्तों के साथ भी शेयर करें। एंड साथ ही कमेंट करना ना भूलें कि इसमें से आपके पास पोर्टफोलियो में कौन-कौन से शेयर उपलब्ध है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।